तो विक्रम ने मुझे जूट क्यों बोला? वो सकता है उसने जूट बोला ही ना हो और आपने अपने मन में गड़ ली हो कहानी? आप अकसर करते हैं ऐसा मैंने तुझे इसलिए जूट बोला क्योंकि तू हमेशना हर बात को अज्यूंग करता है इसलिए मैंने तेरी दवाई ना तुझे ही पिला दी कभी-कभी हमें ना अपना अंदर कर सच निकालने के लिए जूट बोलना पड़ता हैं ना बेबी? तुमने जो भी किया हो पर अपने इस दोस्त का दिमाग पूरी तरीके से घुमा दिया यहां फिर शायद इन का दिमाग पहले से ही घुमा हुआ था तुम्हें शादी करने है ना डीटेल्स भरो अरे तो तुम्हें सिंगला है हां तो और वो तेलू तेलू वही हो लिफ काला कृष्णन त्रया हम चुपिया ना गंदा दमाग है ना अपका किसी की साथ बात करते क्या देखिया उसके साथ आप मेरा नाम जोड़ देते हैं हां मेरा गंदा रेमाग है सो बेसिकली तुम सिंगल हो हां करंग्ली तो सिंगल हो था एक प्रिष्टा पुरान पर शुरू होने से पहले ही खतम हो गया आपको तो पसंद करते हैं ना तो तुम सिंगल हो आप दोनों परमाला के लिए खड़े हो आप स्माइल करते हैं आप स्माइल करते हैं परमाला के लिए खड़े हैं दोस्की शादी हैं मेरी पर दोस्की शादी है तो पर तमीस मैं गव अराधना ने आज हमारी बेज़दी करा दे सरमाजी के सामने सर जुक्या मेरा आज अगर पूजा की शादी होगी नभकती अब महला में किसी को मुह दिखाने लायक नहीं रहेंगे दिंकी तो बड़ बड़ा भी रहे थी मुझे पले ही समझ जानना चाहिए था लेकि मुझे लगा दिंकी को क्या सरिस्ली लेना अब शांत हो जाएगे जाके देख लेके अरे शांत हो जाएगे देखो ना जड़कें साथ ने भाग भी ना चल अरादना पापा शादी हो गई है अब आप लोग कुछ नहीं कर सकते पंड़ी जी क्या पिरे हो गए हाँ शादी हो गई जजमान अरादने क्या मजा लें अंगल जो ओना तो हो चुका है आप लोग शांच रहें पीस अब मैं कानूनन विक्रम की पद्नी हूँ अब आप लोग नहीं सत्ति कौनसे कमरे में बंद करेंगे कितने फोन तोड़ेंगे आप आप सब लोगों ने मेरे से ऐसे ट्रीट किया जैसे क्यों मैं कोई क्रिमिनल हूँ मैं कोई क्रिमिनल नहीं में बाले कूँ और अपनी मर्जी से मैंने विक्रम से शादी की है अब मैं कानूनँ विक्रम की पतनी हूँ रीसन कीदम पूजा के साथ जबरस्ति करना कानूनी अफ्राद है Mr. Lama आप मेरी बेटी के बास है। तो नहीं कह रहा हुआँ लेकान आपने ये जो कुछ भी किया है इक नहीं किया अग्रा मैंने आप सिका जाना हूँ मेरे दोस्ता अच्छा लाका है, इनकी बेटी को नहीं बिलेगा और ये पैसला आपका लेगा, इसके ममी डड़ी का होना चाहिए पैसला से पूजा का है डाइड़ी अरादना अच्छा क्या फरकपड़ता है परिवार क्या सोचता है, माबाप क्या सोचते है, से कोई फरक नी पढ़ता पादली तुमसे उमीद भी क्या की जा सकते है अरातना हुमने बहुत कोशिश की तुम्हें समझा ने की तुम इस इखाने की लेकिन हमारी परवरिष कमसोर पड़ दे अखिर तुम भी अपनी मात इदर चुप रही है आप चुप रही है आप अचुप रही है आप चुप रही है आप इन सब में विक्रम का क्या फॉर्ट इदानी? अच्छा लड़का है अच्छा कमात है पुझा से बहुत प्यार करता है असे बहुत खुश रखेगा सिर्फ इसलिए क्योंकि इसकी मॉम ने शादी नहीं की आपने उसे रिजेक्क कर दिया उसे कम समझ दिया ये कहा का न्याय है राज़ी अज़ी कह रही है रादन अरे मापा अपने बेटे के लिए अच्छा घर चाते हैं और मेरे पास वो ही एक चीज़ नहीं है परिवार घर पर आंटी पूझा ही मेरा परिवार है मैं उसके प्यार में कोई कमी नहीं आने दूँगा नाम का क्या आंटी चली मैं पूझा का नाम ले लूँगा पापा आप खुदी सोचके देखिए ये लड़का जो आपके सामने हाथ जोड़के खड़ा है इसने तो साफ मना कर दिया था मुझसे शादी करने के लिए कि भाग के नहीं आप सबके आशिरवाद के साथ शादी करना चाता था पर वो मैं ही थी जिसने से अल्टीमेटम दिया था कि मुझसे शादी करनी है क्योंकि मैं जानती थी कि मेरे माँ बापको मुझसे और मेरी खुशी से बढ़कर ये समाज है पूझा? पूझा का रोका आपने इतना जल्दी तेय कर दिया इसलिए इतना ये जित कर दी सबकुछ इतना जल्दी हुआ अंकल और आप तो अपनी बेटी की गुसा जानते हैं मैंने जो किया अपने प्यार के लिए किया अगर आपको ये मन्जूर नहीं है तो आप पूझा को अपन कि मैं और पूजा इस गलती को वापस से दो रहा हूँ पूजा में लिए सब कुछ है और मैं ये नहीं चाहता कि वो मुझे पाने के लिए आप लोगों को खोदे मैंने जिंदगी बर अपने माम को अकेले लड़ते वे देखा है बचपन से सिर्फ मेरा एक ही दोस्त रहा है रियांच लामबा नजाने क्यों स्कूल में उसके मुझे से दब्बू को अपना दोस बनाया और उसके पापा विवेक लामबा मेरे गार्डियन बन गए तब से मुझे जिंदगी से कोई शिकायत नहीं है क्योंकि मेरे दोस्त ने मुझे फैमिली दी इज़त दी जो मुझे कही और से नहीं मिली है ले देखे ये ही मेरा परिवार है और अब पूजा पूजा कानून ने हमें एक तो बना दिया लेकिन अगर आज तुम मेरे साथ गई तो उम्र बर तुम्हें रिष्टे का तूटने का गम होगा इस वक्ड़ जाओ पूजा और तुम देखना जब वो हमें और हमारे प्यार को जान जाएंगे तब वो खुद तुम्हें मेरे पास लेके आएंगे अंकल, कल मैं आपके घर आउँगा और अगर आपने मुझे अपनाया पूजा को अपने साथ लेके जाऊँगा और आउटी, पूजा आपकी बनाए खिछडी की बहुत तारीफ करती है थोड़ी खिछडी खिलाओगी ना आप मुझे पूजा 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 चलो जागरूती चलो रिखा तुमने विप्रिक पूजा के पैरिंस ने तो फिर भी उसे माफ कर दे लेकिन मेरे पैरिंस मुझे यह ऐसे अकेला छोड़के चलेंगा डादी ना प्यार व्यार की बातों मैं हमीशा ऐसे रियाग करते हैं मुझे लगता था बहुत प्रडेक्टिव है जैसे सारे डाद्स होते हैं पर आज आज तो ऐसा लगा जैसे उनकी नसरों में मैंने बहुत बढ़ा गुना करती है थांक्स राद्स तुने हमारे लिए इतना कुछ किया पर मेरी वज़े से अंकल इतना नाराज होके चले गए तुने जो कुछ भी किया ना प्यार के लिए किया बेटा चलो हमारे साथ ने ने आँटी आप लोग जाएं मैं थोड़ी दे रुक्के आऊंगी और अंकल आप दो डाडी को जानती है उन्हें थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है आप जाएं ठीके बेटा जल्दी आजाना पूजा कलाओंगा में घर पे पूजा समाल अने बीवी को थैंक्स भाई मेरे शादी के मेन्यू में बर्गर और कॉफी सही है यार एए थैंक्स भाई वान मैं वैसे वाव दो तूने पूजा को इसकी फैमिली क साथ के भेच दिया रो क्योंकि वो लोग सीधे लोग यार रो पंगे नहीं लेंगे और तू कमीना है कुमिन तूने मुझे और अपने अरादना के बारे में छूट पर वोला एक में तेरी असरेटी गई के नहीं अपता अफ्कोर्स तूने गयार तू भूग भी लग रही है अच्छा तु दे मुझे डॉक्टर के पैसे कि मेरे तेरे इलाज की है शुपकर अच्छा तुझे तो बर्दाश्ट नहीं हो रहा था जब अरादना मेरे साथ थीया उस तेलु कृष्णन के साथ तब से तुझे एसरे टी हुई ना इतने सारे दवा की बॉटल ही पी गया तो तू और अब देख बहुत फ्रॉड आदमी है अच्छा मैं फ्रॉड आदमी हूँ भाई अरादना की कहने पे तू अपने दोस की शादी में शेरवानी पेन के आ गया और अब तेरा चेहरा देख सारा टेंशन निकल गया है डूड तू स्माइल करना सिख्या यार यह सब चीजों करना एक ही जिम्हिदार है और वो है अरादना का सिंगल स्टेटिस ब्रो मना मत कर यो जो फिलिंग्स है वो कहीं नहीं जाने वाली तुझे प्यार है अरादना से अज़े चल वो सब छोड़ तु बहुत बड़ा ज़र्नलिस्ट है ना तु जाज आके ढून बजा टेकी कातकर अपने दिल से ब्रो मैं तेरा ना बच्पन से बेस्प्रेंड हूँ और मैं हमेशे ते लिए अच्छा चाहूँगा चल अब वो आ रही है मैं चलता हूँ सोचनम कोफी? हाँ नहीं मैं फ्राइस कांगी लार्ज दो के श्यूज मी दूफ्राइस एक्स्टालाज विक्रम कहा गया? अधे भई अपनी मॉम को मिलने गया है बतायेगा नहीं बहु आरही है तंक अचीब शादी है मतलब दूला तुनर अपने अपने गहन में और हम बराती हाँ वेट के फ्राइस का रहे है अपने अपनी किसमत है कॉली फ्राइस मत काओ बोगर औरो करू चीज़? नहीं, डबल चीज़ डबल चीज़? लाज टू ओके टू डबल चीज़ लाज़ बोगर प्लीज या विसे अपकी स्माइल से मुझे बड़ी गप्रहाट हो रही है तुम ही जाती थी ना कि मैं आसूं तो में मुस्कुराया रहा नहीं मनलब जादे ही स्माइल कर रहे पहले तक तो रो रहे थे पहले मैं खुश नहीं था अभी खुश हूं तो मैं हस रहा हूं वो आप में जो घर शोड़ देंगे? नहीं अए अफ्कोर्स शोड़ दूँगा मैं बस जल्दी से घतम कर देगा Stop रेकार? नू जिस जिस स्टॉप एट यह आप बहुत जादे ही स्माइल का गए तो तो आपको सूटने करता मलतब इतना साथ स्माइल ऐसा लग रहे जैसे कुछ तो गड़ पर रहने वाली है Like, really? तुम एन सब चीज़नां बिलीब करती है Are you like mad or what? Yeah इक से के है यह अंटिया अज़टी के पोर्टी यह तो सिर्फ एक है ऐसे में तीन कदम गड़ चुका हूं तुमस्ती रही और मैं जलता रहा एक सेकिंड मेरी हसी से मुझ से अपकी एसदीटी का क्या रिष्टा है? विष्टा विष्टा शोड़ो तुन मुझ बता दे कि तुमारी शादी विक्रम से नहीं हो रही है तो मेरी असदीटी ठीक हो चुकी है तो इसका मतलब जब तक आपको लग रहा था कि मेरी शादी विक्रम से हो रही है तब तक हो रही थी और जैसे आपको पतर जला कि विक्रम की शाज़ी तो पूजा से हो रही है आपको इसकी जरूरत नहीं पढ़ रही है आपकी एसदीटी ठीक हो गई पिर से स्माइब कमाल है चले आओगी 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 आपका घर पिर से स्माइब करें आओगी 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 आओगी